Account for the present location of iron and steel industries away from the source material by giving examples. आपको बताना है कि जो आयरन और steel industries हैं वो आज की डेट में सोर्स मटेरियल से दूर क्यों जा रही हैं। हम सभी जानते हैं कि जो आयरन और steel industry है ये वेट लूजिंग industry है, जिसकी वजह से ये, अ, raw material के पास लोकेटेड होना प्रेफर करती है। लेकिन आज की डेट में आपने देखा होगा जो आयरन और steel industry है ये हर एक तरह की लोकेशन में देखने को मिलती है। raw material के पास देखने को मिलती है, मार्केट के पास देखने को मिलती है, पोर्ट्स पे देखने को मिलती है, raw material और मार्केट के बीच में देखने को मिलती है। ये आपको हर जगह पे देखने को मिलती है। अब इसका जो लोकलाइजेशन के फैक्टर्स हैं वो असल में बदल चुके हैं। ऐसा नहीं है कि ये केवल raw material की लोकेशन के पास ही देखने को मिलेगी, अब ये आपको मार्केट के पास और पोर्ट्स के पास भी देखने को मिल जाती है। क्यों? क्योंकि अब raw material जो है आपको जगह जगह से मिलना शुरू हो चुका है। सो, इसीलिए आपको ये बतानी है चीज़ें कि असल में जो ये है इसका जो, अ, account for the present location, आपको यही अकाउंट देना है कि अब ये कहाँ कहाँ देखने को मिलती हैं। और जब आप अकाउंट कर रहे होंगे तो अकाउंट में आपसे एक्सपेक्टेड है कि आप इसके पीछे कारण भी देंगे कि असल में जो इंडस्ट्री है ये अब raw material से दूर जाके ये मार्केट पे क्यों मिल रही है और ये हमें यहाँ पे पोर्ट्स के पास क्यों मिल रही है। इन सब चीज़ों के कारण आपको देने होंगे। लेकिन क्योंकि यहाँ पे देखिए आपसे कहीं पर भी नहीं पूछ-, नहीं पूछा गया कि ये भारत में क्यों हो रहा है, तो आपको जो एग्जाम्पल्स हैं अगर आप भारत के बाहर से एग्जाम्पल दे सकेंगे तो और भी बेहतर होगा। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। क्लियर है बात? तो सबसे पहले आपने क्या करना है, आपने बताना है कि जो आपका आयरन और steel industry के बारे में ब्रीफली इंट्रोडक्शन देनी होगी कि असल में इसकी लोकेशन कहाँ कहाँ पे देखने को मिलती थी, और फिर आप बताएंगे किस तरीके से जो इसकी नई लोकेशन देखने को मिल रही है, briefly account for the present location in the coming time. ठीक है, सो ये आपकी अप्रोच है। Briefly introduce the location of iron and steel industries in world and India, give reasons behind the distance between industries and the sources of raw materials. बात खत्म। देखिए, main producers of iron and steel in the world are China, Japan, USA, Russia, Germany, South Korea, Brazil, Ukraine, India, France, Italy and the Great Britain. ये आपके मेन प्रोड्यूसर्स हैं। और ये ऐसा नहीं है कि मेन प्रोड्यूसर्स आज बन गए हैं, ये जब से इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आई है, जब से औद्योगिक क्रांति आई है, तब से लेके अभी तक ऑलमोस्ट जो मेन प्रोड्यूसर्स हैं वो यही रहे हैं, वो सेम रहे हैं। In India the industry is located mainly in the eastern and the southern part of the country. ये भी हमें मालूम है कि जो अधिकतर हमारी इंडस्ट्रीज़ हैं वो देखिए रूरकेला का स्टील प्लांट है, उसके बाद विशाखापट्टनम का स्टील प्लांट है, उसके बाद भिलाई का स्टील प्लांट है, उसके बाद दुर्गापुर का स्टील प्लांट है। जो सारी के सारी हैं या तो साउथ इंडिया में है, वेलोर में स्टील प्लांट, वेलोर में स्टील प्लांट नहीं है, आ, आ, कई सारी इंडस्ट्रीज़ हैं। तो आपको बताना है कि किस तरीके से ईस्टर्न और सदर्न पार्ट में लोकेटेड है। और ये industries using weight losing raw material are located in the region where raw materials are located. I told you, इसमें आपने डायग्राम भी देखा होगा, बहुत अच्छा डायग्राम बनता है एक ये वाला जो ट्राइंगल बनता है जिसमें आप बना के दिखाते हैं।
किस तरीके से जो इंडस्ट्रीज़ हैं ये असल में ये आपकी मार्केट है, ये आर वन आर टू आपकी raw material की लोकेशन है, जो इंडस्ट्री है ये आर वन और आर टू के पास लोकेटेड होती है और मार्केट से दूर लोकेटेड होती है। This is how the industry is located. In iron and steel industries जो आपके दो मेन raw material हैं वो आयरन ओर और कोल हैं और दोनों ही वेट लूजिंग raw material है। Therefore an optimum location for iron and steel industry should be the raw material sources, क्योंकि आपका दोनों के दोनों जो raw material हैं वो असल में वेट लूजिंग है। अगर आप इनको ज़्यादा लंबी दूरी तक लेके जाएंगे तो इनका जो खर्चा है वो बहुत बढ़ जाएगा दूरी तक ले जाने में, क्योंकि भारी होते हैं और क्योंकि ये वेट लॉस करते हैं, इसीलिए आपको इंडस्ट्री इनके पास ही लोकेट करनी पड़ती थी पारंपरिक तौर पे। लेकिन आज चीज़ें बदल रही हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे कई सारे, दुर्गापुर है, बर्नपुर है, उसके बाद बोकारो है, जमशेदपुर है, भिलाई है, रूरकेला है, गोपालपुर है, विशाखापट्टनम है, यहाँ पे इधर रत्नागिरी में है, विजयनगर में है, then Bhadravati का बहुत इंपॉर्टेंट प्लांट है न्यू मैंगलोर में, सेलम में है, right, I was forgetting Salem, मैं वेल्लोर बोल रहा था लेकिन सेलम में है, ठीक है। ये आपके बड़े बड़े इंडस्ट्रियल एरियाज जहाँ पे आयरन और स्टील इंडस्ट्री आज बहुत ही भारी मात्रा में लोकेटेड है। सो मेनली आपका जो है ईस्टर्न में लोकेटेड है और यहाँ पे आपका सदर्न इंडिया में लोकेटेड है, ठीक है। लेकिन अब जो है the reason of distant location of industries from key raw materials can be explained on the following grounds. सबसे पहले optimal location, as a large number of raw materials are relevant to the industry. देखिए होता क्या है कि द ऐसा नहीं है कि केवल आयरन ओर और स्टील ही आपको जो है raw material के तौर पे चाहिए, अब आपको raw material के तौर पे और बहुत सारी चीज़ें चाहिए। The other raw materials beside iron ore and coal essential for iron steel industry are limestone, dolomite, manganese and fire clay. आपको ये चीज़ों की भी जरूरत पड़ती है। All these raw materials are gross weight losing, therefore the best location for iron and steel plants is near the source of raw materials. तो आपको ऐसा नहीं है कि केवल आपको एक raw material के आधार पर लोकेशन देखनी है, आपके और कई सारी चीज़ें हैं जिनके आधार पर आप लोकेशन को देख रहे हैं। उसके बाद जो प्रॉक्सिमिटी टू मार्केट्स है, ये भी एक काफ़ी बड़ा कारण बनता जा रहा है, जिसकी वजह से जो लोकेशन है, जो इनका आज की डेट में जो इनका लोकेशन है वो चेंज होता जा रहा है, ठीक है। Then proximity to the ports, the steel industry is planned in such a way that the export of steel becomes cost effective. आपको ये भी तो देखना है कि एक्सपोर्ट करना है। सबसे बड़ा इसमें एग्जांपल आप देख सकते हैं विशाखापट्टनम का स्टील प्लांट जो है, जो आपने पोर्ट पे बनाया है, उसके पीछे सबसे बड़ा कारण यही है कि हमारा जो इंडिया का स्टील है ये असल में ऑस्ट्रेलिया जाता है, ठीक है। तो क्योंकि हमें ऑस्ट्रेलिया में स्टील भेजना है तो हम चाहते हैं कि हमारा जो स्टील प्लांट है वो असल में एक बंदरगाह के पास में लोकेटेड हो, इसलिए विशाखापट्टनम में ये बनाया गया है। उसके बाद केवल यही कारण नहीं होता कि जहाँ पे आपको raw material मिले या फिर मार्केट मिले, कभी कभार आपको देखना होता है कि जो विकास है वो भी असल में संतुलित ढंग से हो, वो भी असल में बैलेंस्ड तरीके से हो। तो government has recently launched integrated steel hub in Odisha, Jharkhand, Chhattisgarh, West Bengal and northern Andhra Pradesh. और इस योजना का नाम भी आपको मालूम होगा जिसका नाम है पूर्व उदय योजना। तो ये जो पूर्वोदय योजना है इसमें सबसे बड़ा जो योजना, सबसे बड़ा पार्ट है जो उड़ीसा में शुरू किया जाएगा। तो ये भी एक तरीके से बात यही है कि भारत इसमें करना चाहती है कि बैलेंस डेवलपमेंट हो। जो ऐसी स्टेट्स हैं जो कि पिछड़ी हुई हैं, ऐसी स्टेट्स हैं जहाँ पे विकास नहीं हुआ है, उन स्टेट्स में विकास तभी हो पाएगा अगर हम वहाँ पे अच्छी इंडस्ट्रीज़ को लेकर आएंगे। अगेन इसमें क्या होता है, देखिए जब भी आपको ऐसे आंसर का जवाब देना है तो बहुत सिंपल तरीका होता है जवाब देने का। आप बता सकते हैं फैक्टर्स को हमेशा दो तरीकों से बांट सकते हैं। एक होते हैं आपके ज्योग्राफिकल फैक्टर्स, ठीक है, और दूसरा आपका बन जाता है नॉन ज्योग्राफिकल फैक्टर्स। सिंपल, अगर आप इस तरीके से तोड़ देते हैं क्वेश्चन को तो बहुत सारे फैक्टर्स को इकट्ठा कर सकते हैं। ज्योग्राफिकल फैक्टर्स में आपने बता दिया कि लोकेशन ऑफ raw materials, उसके बाद आपने प्रॉक्सिमिटी टू मार्केट्स, फिर आपने बताया प्रॉक्सिमिटी टू द पोर्ट्स, और नॉन ज्योग्राफिकल फैक्टर में आपका एक तो आ गया बैलेंस डेवलपमेंट, और ये देखिए अदर फैक्टर्स में industrial factors, socio economic factors, political considerations are also taken into account while determining locations of steel and the iron industry. इस तरीके से आप अगर क्वेश्चन को अप्रोच करेंगे तो मैं गारंटी देता हूं कि किसी भी फैक्टर को आप मिस नहीं करेंगे।